आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पे बहुत स्वागत है यूही ग्यान वर्धक चानकारिया प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करे साथ में वेल आइकन घंटी दबाए ताकि मेरे वीडियो का नोट्फिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे आईए आज मैं आपको आज के दैनिक पंचान के बारे में बताने जा रहा हूँ आज दिनांग 25 मार्च 2021 दिन गुरुबार भगवान विष्णू और माता लक्ष्मी का दिन माना गया है आज जिनका भी जन्म दिन है उनको उनके जन्म दिन की धेर सारी शुब कामना आए आप शभी भक्तों के उपर भगवान विष्णू और माता लक्ष्मी का करपा सदैब बना रहे हैं आज फालगुन माह शुक्ल पक्ष की एकादसी तिथी होगी सुबह 9 बजकर 48 मिनट तक सुर्योदय सुबह 5 बजकर 48 मिनट और सुर्यास्त सांग 6 बजकर 2 मिनट सुर्यास्त मीनराशी में रहेंगे और सुबह 9 बजकर 43 मिनट तक करण विष्टी करण सुबह 9 बज कर 43 मेर तक नच्छत्र की बात करे तो असलेशा नच्छत्र रातरी 10 बज कर 49 मेर तक दिशा शूल की बात करे तो आज गुरुबार दिन होने की कारण आज के दिन दक्षिन पुर्व और अगनय दिशा की यात्रा ना करे यह लावकारी नहीं होगा अगर ज्यादा जरूरी हो घर से बाहर निकलना तो आज के दिन घर से दही या जीरा खा कर बाहर निकले इससे पहले पांच कदम पीछे चले फिर अपने गंतवी की ओर आगे बढ़े आज गुरुबार का दिन भगवान विष्णू और माता लक्ष्मी का दिन मना गया है आज एक आदसी तिथी होनी के कारण आज के दिन आमल की एक आदसी का व्रत किया जाएगा कभी भी एक आदसी का व्रत दौादसी युक्त एक आदसी का व्रत किया जाता है तो आज एक आदशी के दिन भगवान रिश्णू माता लक्ष्मी का पूजन करे ब्रत उपवास करे तो या बहुत ही लाबकारी होगा आए जानते हैं आज के शुब महुर्द के बारे में शुब महुर्द की बात करे तो अब जीत महुर्द सुबह 11 बचकर 31 मिनट से दो पहर 12 बचकर 19 मिनट तक गुली कालम समय होगा सुबह 8 बचकर 51 मिनट से सुबह 10 बचकर 23 मिनट तक अब आए जानते हैं आज के राहु काल समय के बारे में राहुकाल समय की बात करें तो राहुकाल समय के दोरान कोई भी शुभकारी या नया कारी नहीं किया जाता है या लावकारी नहीं होता है तो आज का राहुकाल का समय होगा दो पहर एक बज़कर 27 मिनट से दो पहर दो बज़कर 69 मिनट तक यह विकरम शंबत 277 प्रमादी है औ और शक्षंबत 1942 सरवड़ी तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोट्पिक तथा दोस्तों के साथ शेयर करें शुखी रहें और स्वस्त रहें जै स्रीराध्य कृष्ण धन्यबाद